हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Sobia zainab। आप देख रहे हैं मेरा चैनल Sobia zainab food secrets। तो आज मैं आपके आपके साथ शेयर कर रही हूँ पोटैटो चिकन बॉल्स की रेसिपी। ये आप बहुत आराम से अपने घर में बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत डिलीशियस तरीके से बना सकते हैं। ये बहुत डिलीशियस टेस्टी रेसिपी है। तो जल्दी जल्दी हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो हमने ले लिए हैं ये कुछ मेरे पास है कच्चे आलू हैं, इनको मैंने अच्छे से छील लिया है। ये मेरे पास है पाँच से छः अदद आलू हैं। अब इनको हमने अच्छे से कद्दूकश कर लेना है। ये एक मैंने अलग से बोल ले लिया कद्दूकश करने के लिए। तो इसको हमने ब्रीक वाली साइड से कद्दूकश करना है। इसको हमें ब्रीक ब्रीक कद्दूकश करना है, ज़्यादा हमें मोटा नहीं चाहिए। तो इस तरह हमने ब्रीक ब्रीक इसको अच्छे से कद्दूकश कर लेना है। ये देख सकते हैं हमारा इस तरह से हमारा ब्रीक ब्रीक कद्दूकश करना है सारा। ये मैंने कद्दूकश कर लिया। तो इसमें से जो हमें इसका पानी है, वो एक्सेस वाटर है, वो सारा हमने रिमूव कर देना है। अब ये जो पानी है इसको हम हाथों की मदद से निचोड़ रहे हैं। अगर आप इसको किसी कपड़े की मदद के साथ निचोड़ना चाहते हैं तो आप कपड़े की मदद से भी कर सकते हैं, बल्कि आप इसको किसी छाननी की मदद से भी निकाल सकते हैं। इसमें ऐसी कोई हर्ज नहीं है। हाथों की मदद से ज़रूरी नहीं है कि हम हाथों की मदद से करें। इसी तरह हमने सारा पानी अपना अलग कर लिया है। अब ये पानी को हमने साइड पे कर देना है क्योंकि अब इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। तो अब ये फिर से मैंने बॉल ले लिया, उसमें हमने अपने ये मेरे पास ज़्यादा थे तो इसको मैंने हाफ़ मिक्सचर के लिए रख लिया और हाफ़ इसको हमने इसकी बाहर ओवरलैपिंग के लिए रख लिया है। तो ये मैंने जो अंदर के लिए मिक्सचर के लिए बना रही हूँ। तो ये मैंने आलू मैश किए हुए आलू डाल लिए हैं, साथ में दो इसमें अंडे ऐड कर रही हूँ क्योंकि अंडे आपको आप जानते हैं बहुत अच्छे रहते हैं। तो अब साथ में मैंने इसमें सब्ज़ धनिया ऐड कर रही हूँ। ये मैंने अच्छे से कटिंग करके धो लिया है। तो अब इसको भी मैंने ऐड कर दिया। अब इसमें मैं प्याज ऐड कर रही हूँ। ये मेरे पास एक बड़े साइज़ की प्याज थी जिसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। इसको भी मैं ऐड कर दूँगी। इसका मैंने पानी नहीं निकाला कुछ, अगर आप इसका पानी निकाल भी देंगे तो कोई मसला नहीं होगा। ये मेरे पास अदरक और लहसुन का पेस्ट है। ये मेरे पास वन वन टेबल स्पून है और साथ में मैंने इसमें सब्ज़ मिर्ची भी अच्छे से ग्राइंड कर ली थी। ये मेरे पास बोनलेस चिकन है। ये मेरे पास है तकरीबन वन पाव है। इसको मैंने ना बोटी थोड़ी सी छोटी रखी है क्योंकि हमें थोड़ी छोटी बोटी ही चाहिए। तो ये साथ में मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। ये मेरे पास थ्री थ्री टेबल स्पून है कॉर्नफ्लोर, इसको मैंने ऐड कर दिया। अब इसमें हम कुछ अपने मसाले ऐड करेंगे। ये मेरे पास चरची मिर्च है, ये तीन से चार टेबल स्पून है क्योंकि ना ये तो इतनी कड़वी नहीं होती तो इसलिए। ये मेरे पास नमक है दो से ढाई चम्मच है, इसमें हम नमक ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें वन से डेढ़ डेढ़ स्पून हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हमारा सारे जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अब इसको हम सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देख सकते हैं हमारे जो सारा मसाला था मिक्सचर ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसकी आगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। ये जो हमने इसमें आधे आलू जो कद्दूकश किए हुए थे वो उठा लिए थे, वो लेने हैं। अब इसको हमने थोड़ा सा हाथों पर रख के और इसके अंदर हमने अपनी जो फिलिंग है वो करनी है। और फिलिंग में आप ध्यान रखिएगा कि हाँ, जब भी एक बॉल बना रहे हैं तो उसके अंदर हमें एक हमारी जो चिकन का पीस है वो ज़रूर ऐड हो। तो अब इस तरह से हमने दोबारा से ऊपर ऊपर लगा देना है और हाथों की मदद से अच्छे से हमने इसकी गोल गोल सी बॉल्स बना लेनी है। ये बहुत टेस्टी बनेगी, बहुत मज़े की बनेगी, बस डिलीशियस बनेगी और बहुत जल्दी घर में तैयार हो जाएगी।
और इसमें हमें इतना वक्त भी नहीं करना पड़ता, इजीली जल्दी जल्दी से बन के ये रेडी हो जाएगी। ये देख सकते हैं, इसी तरह ये मैंने अपनी सारी बॉल्स बना ली हैं। और आप ध्यान रखिएगा कि आप ना इसको ज़्यादा देर मतलब बना के छोड़े ना, अगर हमने इसको ज़्यादा देर छोड़ दिया तो ये हमारी आ, आ, पानी छोड़ जाएंगी। तो ये मैंने ऑयल भी रख लिया था साइड पे, एक साइड पे, तो मैंने साथ ही अच्छे से गर्म कर लिया। इसको हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे बनाना है ताकि जो हमारा अंदर चिकन का क्यूब है वो अच्छे से पक जाए, कच्चा ना रहे। तो इसी तरह ये मैंने सारे अपने बॉल्स हैं वो इसके अंदर ऐड कर लिए हैं और इसको हल्का हल्का हाथों से हमने थोड़ी देर बाद इसको हमने हिलाते रहना है ताकि हमारे साइड्स चेंज करनी है इसकी। ये बहुत अच्छे से बहुत मज़े के बनेंगे, बहुत टेस्टी बनेंगे। ये बहुत टेस्टी हैं, देख सकते हैं आप, बहुत जल्दी बनने वाले हैं। इस तरह ये देख सकते हैं हमने ब्राउन कर लिया। ये तकरीबन हमें दो से तीन मिनट इसको फ्राई में लगेंगे या कम से कम पाँच मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, क्योंकि हमें इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे बनाने थे। ये देख सकते हैं ये मैंने अपने जो सारे थे वो कर लिए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी अच्छा कलर आया है, कितने मज़े के लग रहे हैं, खाने में भी टेस्टी है। अब चिकन भी देख सकते हैं कि हमारा चिकन इसमें अच्छे से बना है कि नहीं पका। ये देख सकते हैं हमारा चिकन भी अच्छे से अंदर गल चुका है। ये बहुत टेस्टी बनी है, बहुत डिलीशियस बनी है, घर वालों को बहुत पसंद आने वाली है। रमज़ान भी आने वाला है तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर।